Going to discuss about how to insert reference in Word uh, by uh, by EndNote. मतलब एंड नोट से हम वर्ड में कैसे रेफरेंस डालते हैं। सबसे पहले जो फ़र्स्ट स्टेप होता है, हमने गूगल स्कॉलर ऑन करना है। गूगल स्कॉलर को ऑन करने के बाद टॉपिक जो हमारा टॉपिक होता है, हमने अपनी रिसर्च रिलेटेड जो भी टॉपिक होता है, हमने यहाँ पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद हमें ऐसे शो होता है कि ये टॉपिक है और इस टॉपिक को मैंने पढ़ा और इसमें से मैंने अपने रिलेटेड जो भी मैं रिसर्च करना चाह रही चाह रही हूँ तो उससे रिलेटेड मैंने यहाँ से चीज़ें ली। चीज़ें लेने के बाद अब मैंने नेक्स्ट स्टेप मेरा होता है कि मैं अब इसको लिखूँ वर्ड पे। फॉर एग्ज़ाम्पल अब मैंने वर्ड पे लिख लिया ये था। वर्ड पे ये लिखने के बाद अब मैं चाहती हूँ कि मैं अब ये जिस आर्टिकल से लिया है, मैंने लिखा है अपनी वर्डिंग में, उसको मैं रेफरेंस दूँ। तो रेफरेंस देने के लिए, रेफरेंस देने के लिए मैंने ये यहाँ पे एंटर किया हुआ था। फिर हम फिर यहाँ पे मैंने इसको क्लिक करना है। इसको क्लिक करने के बाद मुझे ये ऐसे शो होगा और मैं इनमें से कोई भी देना चाहिए, जैसे वैनकूवर स्टाइल है, हार्वर्ड स्टाइल है, तो मैं हार्वर्ड स्टाइल करना चाह रही हूँ। अब हार्वर्ड पे क्लिक करने के बाद मैं एंड नोट पे क्लिक करती हूँ तो ये मेरे पास, ये मेरे पास यहाँ पे डाउनलोड हो जाता है। और उसके बाद मैंने इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद, ओपन करने के बाद ये यहाँ पे डाउनलोड हो गया मेरे एंड नोट में। अब एंड नोट में ये मेरा डाउनलोड हो गया। अब मैंने एंड नोट से कैसे वर्ड पे लेके जाना है, तो सबसे पहले जिसको भी लेके जाना हो, फॉर एग्जांपल ये हो या ये दूसरा हो या ये फर्स्ट वाला हो, इसको मैंने सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आता है इंसर्ट साइटेशन। इंसर्ट साइटेशन पे जब मैं क्लिक करती हूँ तो ये देखें ये वर्ड में आ, आ जाता है मेरे पास reference in Harvard style. Same इसी तरह अब सेक नेक्स्ट मैं आर्टिकल से जो भी लूँगी उसके बाद उसको कैसे दूँगी, सेम ऐसे स्टेप होता जाएगा और रेफरेंस ऐड होते जाएंगे आगे। Thank you.